इस video में हम यूजर मेंचन करेंगे multiple image URL के method से यहाँ पर मैं mention users module में गई हूँ हमें multiple image URL upload करना है तो मैंने second option यूज चया है इसमें आपको URL upload करना पड़ेगा उसके लिए मैं text document में already मेरे पास 2 URLs है तो मैं उसको browse कर रही हूँ ब्राउजर में मैं आपको ये URL दिखा देती हूँ अभी ये वो image है जापर मुझे mention करना है user को और ये वो दूसरा URL ये वो दूसरा image है दो URL अपलोड हो चुके है user input में मैं random users mention को option select कर रही हूँ और range मैंने एक से पांच रखा है account मैंने select कर दिया है जिस पे मुझे काम करना है delay set कर दिया और मैंने अपना action process start कर दिया है अब देख सकते है gram dominator कैसे काम कर रहा है ये white dialogue box में एक image पे comment successfully हो गया है दूसरे पे भी हो गया है यानि की हमारा process अभी complete हो चुका है gram dominator के मदद से ब्राउजर में जाके हम चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये comment आ गया है users mention हो चुके है gram dominator की मदद से ये वो सेकंदी मेंचे ये वो सेकंदी मेंचे